केंदर सरकार के अध्यादेश के खिलाफ आमादी पार्टी ने रविवार 11 जून को दिल्ली के रामलिला मैदान में एक महा रैली का आयोजित किया है ये केंदर सरकार के खिलाफ ये महा रैली आयोजित की जा रही है पहली इंट्रेंस्टिंग बात ये है खास बात ये है कि आमादी पार्टी ने शायद पहली बार महा रैली शब्द का इस्तमाल किया है और क्योंकि महा रैली है यानि कि ज़्यादा लोग जुटाने होंगे इसके लिए तो आमादी पार्टी के नेता दिल्ली के अंदर घर घर जाकर परचार कर रहे हैं कि लोग इस रैली में बड़ी संख्या में जुटें तो इस वक्त हम दक्षिनी दिल्ली के शापुर जाट में हैं जहाँ पर आमादी पार्टी के नेता और दिल्ली के स्वास्ते मंतरी स्वारभ भार्दवाज इस तरह से डोर टू डोर कैम्पेइन कर रहे हैं स्वारभ जी बहुत बहुत स्वागत है ये महारेली शब्द का इस्तमाल शायद पहली बार किया है आपने क्यों देखी क्योंकि बड़ा बामला है ये दिल्ली की स्वामिमान का बामला है 8 साल की लंबी कानुणी लड़ाई दिल्ली के लोगों ने दिल्ली की सरकार में लड़ी और अन्त में सुप्रीम पोर्ट की समविधानिक बेंच नहीं कह दिया कि जो दिल्ली सरकार कह रही है वो सही है ये सारे हक इनके हैं कौन अफसर किस जगे पे काम करेगा गलत करता है तो उसके उपर कारवाई हो यह सब दिल्ली की चुनिवी सरकार के हक है अगर अफसर ही दिल्ली सरकार के आधिन नहीं होगे तो दिल्ली सरकार काम कैसे करेगी यह बात सुप्रीम कोट ने कही और जिस दिन सुप्रीम कोट की छुटियां हुई उसी रात को केंदर स सरकार के लेवल पे होना बहुत बड़ी बात है और दिली के लोग इससे काफी ज्यादा आहत भी है और परिशान भी है और अपना गुस्सा जो है वो वोट बे जाहिर तो करेंगे मगर उससे पहले मुझे लगता है सांकेतिक तौर पे रेलियों के माध्यम से भी केंदर सरकार को बताया जा रहा है कि आपने जो किया है वो ठीक नहीं किया आप उमीद करहें कितने लोग में जार्णी क्या है वेस्त लोग रहते हैं क़ोड़ा मुझ्अ होता दिल्ली के लोग लाना कई बार देखा प्रदान-मंत्तरी जी की बड़ी बड़ी ड Rachel थे उसमें हुई है रोहिनी में जैपनीज पार्क में मगर वहां पे बारतिय जिन्ता पार्टी को भीड जुटाने में संकट आता है मगर हम यह मान रहे हैं कि इस्रेली के अंदर हम लगबग एक लाक लोगों का जो है हमारे टार्गेट है और मुझे लगता है कि वह हम पूरा करता है कॉंग्रेस के बिना जो है यह सारी मुहीम बेमानी हो जाएगी कॉंग्रेस से कुछ अभी तक कम्मुनिकेशन आया है यह मुहीम तो दिल्ली की मुहीम है यहाँ पर पिछले नमर्स उटाने राज्यसभा में आगर आपको यह अध्यादेश गिराना है है यह राज्यसभा का अपना एक मामला है अगर अध्यादेश नहीं भी गिरा हां तो अभी सुप्रीम कोट के पूरी ताकत है कि वह इस अध्यादेश को गयर कानूनी कहे और इस गयर कानूनी अध्यादेश को स्टे कर देए आप किसी अध्यादेश से सुप्रीम कोट के फैसले को नहीं पलट सकते आप समीदान की मूलावना को नहीं इस महराली के जरीए आमादी पार्टी अपने पक्ष में माहाल बनाने और विरोधियों पर दबाव बनाने की कोशिश करेगी दूसरी तरफ इस अध्यादेश का बिल जब राजसवा में आए तो उसको पास ना होने दिया जाए इसके लिए अर्विन केश जिवाल पहले से ही कवाय शुरू किये हुए हैं और नो पॉलिटिकल पार्टियों का उनको समर्थन मिल चुका है दस्वी पार्टी खुद अकलेश शादव से भी मुलाकात करेंगे अकलेश शादव और उनकी सहयोगी पार्टी राष्टिय लोगदल के चार वोट हैं चार सांसद हैं राजसभा में तो चार ये हो जाएंगे यानि कि जो पहले की दस पार्टियों का मिलाके जो वोट बन रहा है अभी तक वो 66 चार वोट और हो जाएंगे तो आकड़ा हो जाएगा 70 सारी जो नजरे लगी हुई हैं वो लगी हुई हैं कि कॉंग्रेस क्या इसका समर्थन करेगी कॉंग्रेस के पास 31 सांसद राजसभा के अंदर हैं तो अभी जो लगबग आकड़ा 70 पहुँच रहा है अगर कॉंग्रेस आ तो यह आकड़ा 101 पहुच जाएगा जबकि NDA जो है एक अनुमान के मताबिक NDA का जो आकड़ा है वो लगबग 110 के आसपास है तो कॉंग्रेस के आ जाने से यह जो लड़ाई है यह करीबी हो जाएगी और इस लड़ाई का मतलब भी निकलने लगेगा लेकिन अगर कॉंग् बीजेडी बीजुजंतादल और YSR कॉंग्रेस जो है जिनके 9-9 सांसद है कुल 18 सांसद इनके राजसवा में है यह किस तरफ जाते हैं तो अभी एक तरफ आमादी पार्टी जो है दो तरफा कोशिश कर रही है पहला जमीन पर किस तरह से माहौल बनाया जाए रैली की और दूशी तरफ कैसे राजसभा में हुरोका जाए रही बात कानूनी एंगल की या किस तरह से आमादी पार्टी इस पूरे मामले को कानूनी रूप में लड़ेगी तो सुप्रीम कोट के खुलने का इंतजार है सुप्रीम कोट जैसे ही खुलेंगी चुटियों के बाद ग योगी मुहमद मुर्सलीन के साथ मैं शरच शर्मा एंडी टीव इंडिया